नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पंचायत चुनाव में अड़सठ प्रतिशत मतदान। गांव की सरकार बनाने में मतदाताओं में गजब का उत्साह दिखा है। शनिवार को त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत पहले चरण की नौ हज़ार आठ सौ उन्नीस सीटों पर मताधिकार का प्रयोग करने मतदाता सुबह से ही कतार में खड़े दिखे। शाम तक की रिपोर्ट के अनुसार 21 जिलों के बहत्तर प्रखंडों में अड़सठ पॉइंट एक पाँच प्रतिशत वोटिंग हुई है। पीठासीन पदाधिकारियों की अंतिम रिपोर्ट आने के बाद यह आंकड़ा बढ़ सकता है। इन सीटों पर पड़े मतों की 17 मई को गणना होगी। पहले चरण की सीटों पर हुए मतदान में लगभग सभी मतदान केंद्रों पर बड़ी संख्या में महिलाएं दिखी। बता दें, कई मतदान केंद्र पर पुरुषों से अधिक महिलाओं ने मतदान किए हैं। बड़ी संख्या में वृद्ध व दिव्यांगों को भी मताधिकार का प्रयोग करते देखा गया है। Jharkhand के लोगों को अगले कुछ दिनों तक भीषण गर्मी से राहत मिलने की संभावना है। मौसम विभाग रांची के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार पहला साइक्लोनिक सर्कुलेशन का क्षेत्र पूर्व पश्चिम मध्य प्रदेश से उत्तर पूर्व Jharkhand तक तथा दूसरा साइक्लोनिक सर्कुलेशन का क्षेत्र उत्तर दक्षिण मध्य प्रदेश से उत्तर पूर्व Jharkhand तक बना है। इससे उत्तर पूर्व Jharkhand में 14 मई से हल्की बारिश होने की संभावना है। बता दें, ऐसा दो से तीन दिनों तक रहने की उम्मीद है। श्री आनंद ने कहा है कि अगले तीन से चार दिनों में रांची व आसपास के इलाके में अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होगी। अमित शाह और पूजा सिंघल का फोटो पोस्ट करने पर केस दर्ज। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार Jharkhand की निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का पाँच साल पुराना फोटो इंटरनेट मीडिया पर पोस्ट करने तथा तिरंगा के अपमान को लेकर मुंबई के अविनाश दास पर अहमदाबाद अपराध शाखा ने केस दर्ज किया है। अहमदाबाद अपराध शाखा के अनुसार मुंबई के अविनाश दास ने 8 मई 2022 को अपने ट्विटर अकाउंट पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह व Jharkhand की निलंबित आईएएस अफसर पूजा सिंघल का पुराना फोटो अपलोड किया है। Jharkhand पंचायत चुनाव, कई मतदान केंद्रों पर चुनाव रद्द, 16 को पुनर्मतदान। राज्य निर्वाचन आयोग ने कुछ मतदान केंद्रों पर एक एक पदों के लिए मतदान रद्द कर दिया है। इनमें बोकारो के गोमियो प्रखंड के दो, चतरा के प्रतापपुर प्रखंड के एक तथा सरायकेला खरसावां के चांडिला के दो मतदान केंद्र शामिल हैं। कुछ अन्य मतदान केंद्र पर भी मतदान रद्द हो सकता है। पर्यवेक्षक रविवार को समीक्षा कर इसकी रिपोर्ट आयोग को देंगे, जिसके बाद उस पर निर्णय लिया जाएगा। बता दें, गोमियो के स्वांग दक्षिणी पंचायत के मतदान केंद्र 208 तथा 209 में पंचायत समिति सदस्य तथा प्रतापपुर के वार्ड संख्या सात में वार्ड सदस्य का मतदान रद्द किया गया है।
सब्जी उगाने वाले किसानों को भी मिले एमएसपी। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने शनिवार को राजस्थान के उदयपुर में हो रहे पार्टी के नव संकल्प चिंतन शिविर में किसानों के मुद्दे पर खुलकर अपनी बात रखी है। उन्होंने कहा है कि देश में किसानों की सबसे बड़ी आबादी है, फिर भी उसे कोई देखने और सुनने वाला नहीं। विशेषकर छोटे व मंझोले किसानों को। कृषि एक ऐसा सेक्टर है जिसमें सबसे ज़्यादा लोग रोजगार के लिए निर्भर हैं। इकसठ पॉइंट पाँच प्रतिशत ग्रामीण परिवार खेती पर अपनी आजीविका के लिए निर्भर हैं। देश में पचासी प्रतिशत किसान तो छोटे सीमांत किसान की श्रेणी में आते हैं। ये लोग बुनियादी जरूरत को भी पूरा नहीं कर पाते। जागरूक युवा राजनीतिक से परहेज नहीं करे राज्यपाल। Jharkhand प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय में आज़ादी का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में शनिवार को तीन दिवसीय Jharkhand युवा सदन तीन पॉइंट जीरो की शुरुआत हुई। इसमें बतौर मुख्य अतिथि राज्यपाल रमेश बैस मौजूद थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर विजय पांडे ने की। राज्यपाल ने कहा है कि राजनीति को हमारे युवा जन सेवा के रूप में ले। युवाओं का राजनीति के प्रति उदासीन रहना व रुचि नहीं लेना भी उचित नहीं है। अगर अच्छे, जागरूक व पढ़े लिखे युवा राजनीति से परहेज करेंगे तो क्या होगा, बाद में फिर कहेंगे कि देश की राजनीति अच्छी नहीं है। राष्ट्रीय हॉकी महिला टीम सेमीफाइनल में, पुरुष टीम फाइनल में। Jharkhand के हॉकी खिलाड़ियों ने शनिवार को शानदार सफलता हासिल की। आधे घंटे के अंतराल में दो राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में जीत के साथ अपने सफर को आगे बढ़ाया। भोपाल में चल रही सीनियर महिला हॉकी प्रतियोगिता में Jharkhand की टीम ने महाराष्ट्र को सडन डेथ में पाँच चार से हराकर चार साल बाद सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। वहीं आखिरी बार Jharkhand की टीम 2018 में मध्य प्रदेश हॉकी अकादमी को हराकर सेमीफाइनल में पहुँची थी। वहीं गोवा में चल रही सब जूनियर प्रतियोगिता में Jharkhand ने मजबूत ओडिशा टीम को पेनाल्टी शूट में परास्त कर लगातार दूसरी बार फाइनल में प्रवेश किया है। बता दें 2021 में Jharkhand टीम ने स्वर्ण पदक जीता था। बिहार पुलिस ने Jharkhand में 30 लाख की शराब बरामद की। बिहार पुलिस ने Jharkhand के जमशेदपुर जिले की चांडिला पुलिस के सहयोग से चांडिला थाना क्षेत्र के आसनबनी स्थित साई मोटर के गोदाम में छापेमारी कर 300 कार्टून अंग्रेजी शराब जब्त की है। जब्त शराब की कीमत करीब 30 लाख रुपए आंकी जा रही है। बिहार पुलिस के इंस्पेक्टर नवीन सिंह के नेतृत्व में छापेमारी की गई। नवीन सिंह ने बताया कि पिछले पंद्रह दिनों के भीतर बिहार के दो अलग अलग थाना क्षेत्र बिहाटा एवं बेगूसराय सदर से दो ट्रक शराब पकड़ी गई थी।
कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं रघुवर दास। खदान लीज मामले में चुनाव आयोग और Jharkhand हाईकोर्ट के रुख से गहरे संकट में फंसे Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रति खासे आक्रामक तेवर दिखाने वाले भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने अपने एक ट्विटर से सियासी भूचाल ला दिया है। बता दें, निशिकांत दुबे ने ट्वीट पर लिखे अपने संदेश में कहा है कि हेमंत सोरेन कभी भी पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को गिरफ्तार करवा सकते हैं। उन्होंने इस मामले में पक्की जानकारी का दावा करते हुए हेमंत सरकार के अंदरूनी सूत्रों का हवाला दिया है। सूत्रों के अनुसार पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास जी को मुख्यमंत्री जबरदस्ती गिरफ्तार करवाना चाहते हैं। उनकी बात Jharkhand के पुलिस महानिरीक्षक नीरज सिन्हा जी व पंकज कंबोज ने मानने से इनकार कर दिया है। इस कारण विजिलेंस व भ्रष्टाचार निरोधक विभाग से इसका तबादला कर दिया गया। यह भाजपा है। Jharkhand में बियर की किल्लत, खपत चार लाख और मिल रहे पैंतीस हजार पेटी। पिछले पंद्रह दिनों से पूरे Jharkhand में बियर की किल्लत है। नई शराब व्यवस्था बनने के बाद से बाजार में बियर आउट ऑफ स्टॉक हो गया है। Jharkhand में बियर की प्रतिदिन करीब चार लाख पेटी की खपत है, जबकि थोक विक्रेता को महज पैंतीस से चालीस हजार पेटी ही बियर मिल पा रही है। बता दें, रांची में बियर की राशनिंग शुरू हो गई है। सरकारी शराब दुकान में फिलहाल बियर सप्लाई नहीं के बराबर हो रही है। अधिकतर बियर सिर्फ बार संचालक को मिल रहा है। लैंगिक विविधता से रूबरू कराती फिल्में। पहली बार रांची विश्वविद्यालय में लैंगिक विविधता के विषय पर दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया। महोत्सव में ऐसी फिल्मों का चयन किया गया जो समाज को लैंगिक विविधता के मुद्दों पर जागरूक कराती है। इस फिल्म फेस्टिवल को संभाव नाम दिया गया है। आईएएस पूजा सिंघल की तबीयत सामान्य। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में गिरफ्तार Jharkhand की निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की फिर से डॉक्टरों की टीम ने स्वास्थ्य जांच की है, जिसमें सब कुछ सामान्य है, जबकि उनकी बीपी 116 बाई अस्सी है। डॉक्टर लक्ष्मीकांत ने उन्हें आराम करने की सलाह दी है। हालाँकि हार्ट बीट थोड़ा बढ़ा हुआ है। वहीं सीए सुमन कुमार की भी फिर से स्वास्थ्य जाँच की गई, जिसमें उनका बीपी और शुगर लेवल सामान्य पाया गया। सिलिकोसिस बीमारी से मौत होने पर मजदूरों के आश्रितों को मिलेंगे चार लाख रुपए। कारखानों में कार्यरत श्रमिक सिलिकोसिस बीमारी से पीड़ित होते हैं तो उन्हें इलाज के लिए एक लाख रुपए की सहायता प्रदान की जाएगी। वहीं इस बीमारी से मृत्यु होने की स्थिति में परिजनों को चार लाख रुपए की सहायता दी जाएगी। Jharkhand सरकार के श्रम विभाग द्वारा कारखाना सिलिकोसिस लाभुक योजना की गजट अधिसूचना जारी कर दी गई है। अधिसूचना के अनुसार यह योजना में कारखानों में वर्तमान अथवा पूर्व में नियोजित कार्यरत श्रमिक लाभुक के सिलिकोसिस से पीड़ित होने अथवा सिलिकोसिस के कारण मृत्यु होने की दशा में सहायता योजना प्रभावी होगी।
माइनिंग लीज मामले में बसंत सोरेन ने भेजा जवाब। माइंस प्रकरण में चुनाव आयोग को विधायक बसंत सोरेन ने शुक्रवार को दिन के तीन बजकर दो बजे एक सौ अड़तीस पन्नों का जवाब सौंपा है। अपने वकील के माध्यम से चुनाव आयोग के कार्यालय में जवाब को रिसीव कराया। वहीं शुक्रवार को दिन साढ़े ग्यारह बजे इसी जवाब के एक प्रति प्रदेश भाजपा कार्यालय में भी विशेष दूत भेजकर जवाब रिसीव करवाया गया। बता दें, चुनाव आयोग ने पाँच मई को नोटिस भेजकर तेरह मई तक जवाब दाखिल करने का समय दिया था। साहेबगंज में तिहत्तर प्रतिशत से अधिक मतदान। Jharkhand Panchayat Chunav के पहले चरण में संताल परगना के साहेबगंज जिले में तिहत्तर पॉइंट छः जीरो फीसदी मतदान हुआ। जिले के तीन प्रखंड बोरियो, बरहरवा एवं पतना के छह सौ अड़सठ मतदान केंद्रों में शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न हुआ। इस मौके पर जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त रामनिवास यादव ने शांतिपूर्ण चुनाव के लिए सभी को धन्यवाद दिया। डीसी श्री यादव ने बताया कि बरहरवा प्रखंड के 143, बोरियो के 20 एवं पतना से 41 ऐसे बूथ हैं जहां 80 फीसदी से ज़्यादा मतदान हुआ है। गढ़वा में मतदान केंद्रों पर दो मुखिया प्रत्याशी आपस में भिड़े, सत्तर प्रतिशत मतदान। रमकंडा प्रखंड मुख्यालय के मतदान केंद्र संख्या 24 और 25 में मतदाताओं को अपने पक्ष में वोटिंग करने का दबाव बनाने को लेकर मुखिया पद के दो प्रत्याशी हसीना बीबी एवं नमीना बीबी के पति आपस में भिड़ गए। वहीं दोनों के बीच मारपीट हो गई। मारपीट की घटना होता देख इन दोनों प्रत्याशियों के समर्थन भी आपस में भिड़ गए। बता दें, हिरासत में लिए गए लोगों में मुखिया प्रत्याशी के पति नसमुद्दीन अंसारी एवं फरेज अंसारी समेत दो समर्थक शामिल हैं। खूंटी के तोरपा में नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म, सात गिरफ्तार। खूंटी जिला अंतर्गत तोरपा थाना क्षेत्र में चौदह वर्षीय नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। घटना के बाद डरी और सहमी पीड़िता ने किसी को जानकारी नहीं दी, लेकिन परिजनों को जानकारी मिलते ही तोरपा थाना की पुलिस को सूचना दिया गया। बता दें, सामूहिक दुष्कर्म की जानकारी मिलते ही पुलिस ने घटना में शामिल चार नाबालिग समेत सात आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। Jharkhand के इक्कीस जिलों में अड़सठ पॉइंट एक पाँच प्रतिशत वोटिंग। राज्य के ग्यारह सौ सत्ताईस ग्राम पंचायतों में 14 मई 2022 की सुबह सात बजे से दोपहर तीन बजे तक वोटिंग हुई। पहले चरण में अड़सठ पॉइंट एक पाँच फीसदी वोटिंग हुई है। बता दें, इस दौरान महिलाओं में भी काफ़ी उत्साह देखा गया। इस दौरान पुलिस प्रशासन की मुस्तैदी भी काफ़ी देखी गई। बता दें, रांची में इकहत्तर प्रतिशत, हजारीबाग में तिरसठ, साहिबगंज में तिहत्तर, गढ़वा में उनहत्तर, गिरिडीह बहत्तर, चतरा अड़सठ, लातेहार तिरसठ, पलामू पैंसठ, धनबाद तिहत्तर प्रतिशत वोटिंग हुई है।
लातेहार में तिरसठ प्रतिशत वोटिंग। लातेहार जिले में पंचायत चुनाव का पहले चरण की वोटिंग शांतिपूर्ण संपन्न हुई। जिले के तीन प्रखंड में तिरसठ पॉइंट जीरो नौ फीसदी वोटिंग हुई है। इन तीनों मतदान केंद्रों पर सीआरपीएफ जवान की तैनाती थी। नक्सल प्रभावित क्षेत्र में इस बार बुलेट पर बैलेट भारी पड़ा है। बता दें, सुबह से ही बूथों पर पुरुषों के साथ महिला और युवतियों की भीड़ देखी गई। वहीं कई महिलाएं बच्चों को पीठ पर बांध कर कतार में लगी दिखी। आईएएस पूजा के व्हाट्सएप से Jharkhand में सियासी तूफान। गरीबों की हकमारी से शुरू हुआ मनरेगा घोटाला अब सफेद पोशों तक पहुंच रहा है। अधिकारियों से शुरू हुई कहानी कहीं न कहीं सामाजिक कार्यकर्ताओं व नेताओं के इर्द गिर्द पहुंच रही है। यही कारण है कि ईडी की तफ्तीश मनरेगा घोटाला तक ही सीमित नहीं रह गई, जबकि इसके सिरे राज्य में दूसरे घपले घोटाले तक पहुंच गए हैं। अब ईडी के निशाने पर Jharkhand सरकार के खान व उद्योग विभाग का भ्रष्टाचार है, जिससे संबद्ध पदाधिकारियों पर जांच का घेरा कसता जा रहा है। धनबाद जेलर सस्पेंड। धनबाद मंडल कारा से प्रसिद्ध सर्जन डॉक्टर समीर से रंगदारी मांगने के मामले में जांच के बाद कारा महानिरीक्षक मनोज कुमार ने बड़ी कार्रवाई की है। कारा महानिरीक्षक ने मंडल कारा धनबाद के जेलर आश्विनी तिवारी को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। वहीं जेलर आश्विनी तिवारी के खिलाफ विभागीय कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। इसके अलावा धनबाद जेल के अधीक्षक अजय कुमार के खिलाफ विभागीय कार्रवाई के साथ साथ धनबाद जेल से स्थानांतरित करने के लिए कारा महानिरीक्षक ने राज्य सरकार से अनुशंसा भी कर दी है। पलामू में वोटिंग के लिए उमड़े वोटर। Jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव 2022 के प्रथम चरण में पलामू के छह प्रखंडों की बासठ पंचायतों में बनाए गए 750 बूथों पर शनिवार सुबह सात बजे मतदान शुरू हुआ, शाम तीन बजे समाप्त हुआ। मतदान केंद्रों पर सुबह से ही मतदाताओं की लंबी लंबी कतार लग गई थी। बता दें, चुनाव मैदान में मुखिया, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति और वार्ड सदस्य पद के कुल अठारह सौ पंचानवे प्रत्याशी मैदान में खड़े हैं। इन प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला दो लाख तिरानवे हजार मतदाताओं ने किया। भाग्य मतपेटी में अब कैद है। सिमडेगा के नक्सल प्रभावित क्षेत्र में बम्पर मतदान। Jharkhand त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के प्रथम चरण का मतदान शनिवार को संपन्न हो गया। सिमडेगा जिले के चार प्रखंडों में सुबह सात बजे से तीन बजे तक मतदान हुआ। कुल 310 बूथों पर मतदान हुआ। विधायक भूषण बाड़ा ने अपने घर सिकरिया टांड बूथ में अपनी पत्नी जोशिमा खाखा के साथ मतदान किया। बता दें, जोशिमा खाखा पाकरा टांड प्रखंड से जिला परिषद सदस्य के लिए चुनाव भी लड़ रही है।
मिथिलेश ठाकुर को क्लीन चिट। सांसद निशिकांत दुबे ने अब पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर को गढ़वा डीसी द्वारा क्लीन चिट दिए जाने के मामले में ट्वीट किया है। उन्होंने अपने ट्वीट में दावा किया है कि गढ़वा डीसी द्वारा दिए गए क्लीन चिट को चुनाव आयोग ने नहीं माना। उनके अनुसार आयोग मिथिलेश ठाकुर को सदस्यता रद्द करने को लेकर नोटिस भेजने की तैयारी कर रहा है। उन्होंने यह भी कहा है कि इस मामले में गढ़वा डीसी के विरुद्ध भी कार्रवाई होगी। होल्डिंग टैक्स पर सरकार का बड़ा फैसला। सरकार ने Jharkhand संपत्ति कर निर्धारण नियमावली से संबंधित गजट का प्रकाशन कर दिया है। प्रकाशित गजट के अनुसार लोगों को अब संपत्ति कर जमीन की सर्किल दर के हिसाब से देना होगा। पूर्व में मुख्य सड़क को 20 से 40 फीट के बीच को माना गया था, जिसे अब 40 से अधिक के तौर पर कर दिया गया है। ज्ञात हो कि मुख्य सड़क पर स्थित भवनों एवं व्यावसायिक प्रतिष्ठानों से अधिक कर की वसूली होती है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.